नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ धनु लगन व धनु राशि के लिए मई 2023 का राशिफल। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक आपसे प्रार्थना करना चाहती हूँ। मैंने वीडियो आपने देखा होगा सामने बैठ के डालने शुरू कर दिए, पोस्टर पे मैं वीडियो नहीं डाल रही। मुझे कुछ हेल्थ के इश्यूज चल रहे हैं जिसके कारण मुझे पोस्टर वगैरह बनाने में प्रॉब्लम हो रही है। इसी कारण मैं आप लोगों से क्षमा चाहूँगी कि मैं वो जो कम्बिनेशन डालती थी जिसमें मैं पोस्टर में लगन और राशि दोनों लिखती थी वो मैं अभी नहीं दे पाऊंगी, क्योंकि उसके लिए मुझे बैठने में सिटिंग करनी पड़ती है और मैं सिटिंग इस समय नहीं दे पा रही, तो इसलिए मैं वीडियो भी सामने बैठ के ही बना रही हूँ। मेरी इस गलती के लिए मुझे क्षमा कीजिएगा, पर जैसे ही मैं स्वास्थ्य लाभ करूंगी मैं कोशिश करूंगी आपको वो लगन और राशि के कम्बिनेशन दे सकूं। तो आज हम बात करते हैं कि धनु लगन व धनु राशि के लिए मई 2023 का महीना कैसा जाने वाला है। सबसे पहले हम देखते हैं ग्रहों का गोचर। मई के माह में अगर हम बात करें तो शनि महाराज जो हैं तीसरे भाव में विराजमान हैं, देवगुरु बृहस्पति इस समय पंचम भाव में हैं और उनकी मई के माह में सूर्य, बुध व राहु के संग युति रहेगी। आगे चलकर आपके जो पंच भाग्य सूर्य हैं वो छठे भाव में चले जाएंगे। माह के आरंभ में आपके सप्तम भाव में मंगल व शुक्र की युति होगी और आगे चलकर मंगल अष्टम में चले जाएंगे अपनी नीच राशि में और केतु विराजमान रहेंगे लाभ भाव में। ये ग्रहों की स्थिति है धनु लगन व धनु राशि के लिए। आदमी के पास जिंदगी में एक ऐसा समय आता है कि जब उसके सामने सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। कुछ ऐसी स्थिति धनु राशि के जातकों की थी कि उनकी पिछले सात साढ़े सात साल से साढ़े साती चल रही थी, जिसके कारण वो काफी हद तक स्ट्रगल कर रहे थे। लेकिन साढ़े साती का वो दौर खत्म हो गया। पहले सोलह जनवरी को, सत्रह जनवरी को शनि महाराज आए कुंभ राशि में, जिससे साढ़े साती खत्म हुई और अब उस अधूरे काम को पूरा किया देवगुरु बृहस्पति ने कि वो आपके पंचम में आ गए। अब वर्तमान में गुरु और शनि धनु लगन व धनु राशि के लिए एक आदर्श स्थिति में बैठे हैं। शनि महाराज जहां बैठे हैं और देवगुरु बृहस्पति जहां बैठे हैं वहां का वो दोनों शुभ फल देते हैं, यानी ये दोनों लंबी अवधि के बड़े ग्रह आपको शुभ फल देने में समर्थ है। अगर दो बड़े ग्रह गोचर में आपको शुभ फल देने में समर्थ है तो इसका मतलब यह है कि ये आपकी जिंदगी का एक महत्वपूर्ण समय आ गया है। साढ़े सात साल जो आप स्ट्रगल कर रहे थे वो स्ट्रगल अब आपकी खत्म होती दिखाई दे रही है। अब आपके लिए कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं घट सकती हैं। पहली बात, धनु लगन व धनु राशि के वो जातक जो नौकरी की तलाश में थे उनकी वो इच्छा पूरी हो सकती है। उस सिलसिले में आप जो भी प्रयास कर रहे थे उन प्रयासों में आपको सफलता मिलेगी, क्योंकि गुरु पंचम में तो है ही, एक तो उनकी लगन पर दृष्टि है। लग्नेश का लगन को देखना आपके आत्मविश्वास की वृद्धि करता है, आपका मनोबल बढ़ाता है और जब लग्नेश की पोजीशन आपकी कुंडली में गोचर में भी अच्छी होती है तो आपके निर्णय सही जाते हैं। तो इस समय धनु लगन व धनु राशि के जातक कैरियर को लेकर जो भी डिसीजन लेंगे वो बिल्कुल सही होगा। साथ ही देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य भाव को भी देख रहे हैं, यानी आपके भाग्य भाव को भी गुरु का आशीर्वाद मिला हुआ है, यानी आपकी हेल्थ भी बढ़िया और भाग्य का आपको साथ। इसका मतलब ये है कि आप जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। जॉब की तलाश में है, जॉब मिल सकती है। और जो लंबे समय से अपनी प्रमोशन के लिए कोशिश कर रहे थे, अब आप कोशिश करिए, सफलता मिलने की संभावना है। अगर आपकी कुंडली में गुरु की, सूर्य की, मंगल की या सप्तमेश बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी तो निश्चित रूप से ये गोचर आपको प्रमोशन दिला जाएगा। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको इससे बेहतर समय नहीं मिलेगा। ये समय ऐसा है कि अगर आपकी कुंडली की दशाएं भी अनुकूल हुई और आपने इस गोचर में अच्छी पढ़ाई कर ली तो आपकी सरकारी नौकरी की, या आप, अगर आप नीट का पेपर दे रहे हैं या आप कोई पीएचडी कर रहे हैं या किसी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिल सकती है। गुरु का पंचम भाव में चलना इस बात का संकेत है कि इस समय परिवार में वातावरण बहुत अच्छा रहेगा, परिवार में मांगलिक कार्य होंगे, आपके परिवार में संतान का जन्म हो सकता है। जो संतान प्लान करना चाहते हैं संतान भी प्लान कर सकते हैं, लेकिन संतान को लेकर कुछ चिंता भी है। अगर आपकी संतान बड़ी है तो या तो आपका अपनी संतान से इस महाविरोध हो सकता है, क्योंकि पंचमेश जो है वो अष्टम में रहेगा, या आपको संतान को लेकर किसी प्रकार की चिंता हो सकती है। तो थोड़ा सा अगर आपकी संतान बड़ी है तो आपस में कम्युनिकेशन गैप मत रखिएगा, वाद विवाद से बात को सुलझा लीजिएगा। साथ ही कुंडली में कुछ संकेत आ रहे हैं, कुछ चिंताओं की। पहला संकेत है दंपत्ति जीवन की अगर हम बात करें तो इस माह आपके द्वादेश मंगल सप्तम में रहेंगे, उनके संग षष्ठेश शुक्र की युति रहेगी। मंगल और शुक्र की जो युति जो है वो प्रेमी जोड़ों के लिए तो बहुत आकर्षण का विषय है कि अगर आपकी कुंडली में मंगल शुक्र आपके लगन को देख रहे हैं तो जो लोग प्रेम संबंधों में हैं उनमें तो प्रगाढ़ता बढ़ेगी और आप हो सकता है जो विवाहित लोग हैं उनका ध्यान भी कहीं भटक जाए, क्योंकि मंगल शुक्र दोनों अट्रैक्शन के ग्रह हैं। मंगल को पुरुष माना जाता है, शुक्र को स्त्री माना जाता है। अगर आपकी कुंडली में गोचर में भी वो आपके लगन को प्रभावित कर रहे हैं तो आप विवाह के अलावा भी दूसरे प्रेम संबंधों की तरफ प्रवृत्त हो सकते हैं। तो मांग जो प्रेमी जोड़े हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, लेकिन साथ ही साथ ये दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार के तनाव का संकेत है, क्योंकि षष्ठेश होकर शुक्र आपके सप्तम में रहेंगे और उनकी द्वादेश मंगल के संगति होगी, तो दाम्पत्य जीवन में तनाव का संकेत है। अगर दाम्पत्य जीवन में ज्यादा प्रॉब्लम हो तो आप माँ दुर्गा की उपासना कर सकते हैं और सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ कर सकते हैं। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करने में पांच से छह मिनट लगते हैं और यह आपको दुर्गा सप्तशती की किताब में मिल जाएगा और आप चाहें तो यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग व्यापार अपना पार्टनरशिप में कर रहे हैं वो ध्यान रखें कि क्योंकि सप्तम भाव से पार्टनर का ही विचार किया जाता है तो पार्टनरशिप में किसी प्रकार की व्यवधान आने की संभावना है कि पार्टनरशिप से आपका कोई मनभेद और कोई मनमुटाव होने की संभावना है।
माह में आगे चलकर मंगल आपके अष्टम में आ जाएंगे। अब मंगल जब अष्टम में आ जाएंगे तो अपनी नीच राशि में रहेंगे और वो आपके वाणी भाव को देखेंगे। मंगल जैसे ग्रह का आपके वाणी भाव को देखना इस बात का संकेत है कि आपकी वाणी कटु हो सकती है, यानी आपने किसी को कोई बात कही और उसको बुरी लग जाए, तो अपनी बात जो भी कहें सोच विचार कर कहें और कोशिश करें बात को बिगाड़ने की कोशिश ना करें और अपने गुस्से पर काबू रखें। आपकी कोई सिंपल सी कभी बात भी सामने को, सामने वाले को नाराज कर सकती है, इसलिए वाणी पे कंट्रोल रखें और साथ ही वाहन इस अवधि में सावधानी से चलाएं, क्योंकि मंगल जैसा ग्रह जब अष्टम भाव से संबंध रखता है तो किसी प्रकार के वाहन दुर्घटना होने की संभावना रहती है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ओवरऑल स्थिति अच्छी है। हेल्थ का उन लोगों को ध्यान रखने की ज्यादा जरूरत है जिनको पेट की बीमारियां रहती हैं, क्योंकि पंचम भाव पर शनि की दृष्टि है और पंचम भाव में राहु भी चल रहा है और पंचम भाव पर केतु की भी दृष्टि है। अगर आपको पेट से जुड़ी प्रॉब्लम है, वो अपना गैस वगैरह की संभावना ज़्यादा है, आपको कब्ज वगैरह ज़्यादा हो सकती है, इसका ध्यान रखें। और जिनको पाइल्स वगैरह है वो भी ध्यान रखें, उनको पाइल्स वगैरह की संभावना, बवासीर की संभावना बढ़ सकती है। साथ ही जो गर्भवती महिलाएं हैं वो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अचानक किसी प्रकार की इमरजेंसी की संभावना बन सकती है। तो हेल्थ के लिए के लिए आपको विशेष रूप से पेट से जुड़ी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि धनु लगन व धनु राशि के लिए जो ऐसे ऐसा अवसर आया है कि गुरु और शनि दोनों ही उनके लिए पॉजिटिव है, तो उनको कैरियर से जुड़ा अगर कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो उसके लिए उनके लिए माह के शुभ दिन कौन से रहेंगे, जिस दिन वो काम करें तो उनका काम भी बढ़िया हो और उनके डिसीजन भी सही जाए। तो मई के माह की शुभ तिथियां हैं दो व तीन मई, चार व पाँच मई, आठ व नौ मई, बारह व तेरह मई, उन्नीस व बीस मई, इक्कीस व बाईस मई, तेईस व उनतीस मई और तीस व इकतीस मई। ये वो तिथियां हैं जब चंद्रमा बिल्कुल पॉजिटिव होगा। चंद्रमा हमारा मन का कारक है, मन चंगा तो कटौती में भी गंगा। अगर आपका मन सही है तो आप कुछ भी कार्य करेंगे वो बड़ा मन लगा के करेंगे, और अगर आपका मन खराब है तो आपका वो काम गलत हो जाएगा। और जिस दिन चंद्रमा हमारा जरा सा नेगेटिव होता है तो मन खराब हो जाता है। तो अब हम देखते हैं कि मई के माह में चंद्रमा कब हमारा नेगेटिव होने वाला है, तो उस दिन काम करते समय बिल्कुल सावधानी बरतें। तो मई माह की सावधानी की तिथियां हैं छह व सात मई, चौदह व पंद्रह मई, सोलह व चौबीस मई व पच्चीस मई। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन व धनु राशि के लिए मई का महीना कैसे जाने वाला है। धनु लगन व धनु राशि के वो जातक जो लंबे समय से जॉब बदलने के बारे में सोच रहे थे, जॉब बदलने का बहुत अच्छा समय चल रहा है। कुंडली में गोचर बिल्कुल सेट हो गया है। जो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको इस अवसर को बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। जो अपनी पीएचडी को पूरा करना चाहते हैं, जो नीट का पेपर दे रहे हैं, बिल्कुल मन लगा के पढ़ाई करिए। जब गुरु जैसा ग्रह पंचम में चलता है और आपके भाग्य भाव को देखता है, जो पंचम से पंचम भाव है, तो पढ़ाई में बिल्कुल मन लगता है। ऐसे कठिन विषय जो हमें पहले समझ नहीं आ रहे होते हैं, हमें वो भी समझ आने लगते हैं। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए। और अगर आपको लगे कि कामों में कुछ बाधा आ रही है तो आप घर से निकलने से पहले सबसे पहले गाय को रोटी दें, आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। और अगर कुछ आप किसी कार्य की पूर्ति चाहते हैं तो आप हर बुधवार को चने की दाल भिगो दीजिए और गुरुवार की सुबह गाय को भीगी चने की दाल खिलाइए, तो आपको बहुत लाभ रहेगा।
तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन व धनु राशि के लिए मई का माह कैसे जाने वाला है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।